इसमें हमने नॉर्मल एडिशन नॉर्मल सब्सक्रेक्शन उसके लावा एड़ फॉल्वाइंग और सब्सक्रेक्शन कर लिए थे और आप सभी लोगों ने उनको सॉल्व भी कर लिये होंगे अब हमें जो लेंग्वे वाले कुशन होता है वह वह वाले क्यूं सौल करते हैं हम ब County करते हैं find the addition of largest number of 4 digits and largest number of 3 digits जैसा कि chapter number first में numbers में हमने देखा था कि 4 digits की largest number क्या होती है question में आपको दिया हुआ है क्या आपको add करना है 4 digit largest number 3 digit largest number question में दिया हुआ है कि आपको 4 digits जो largest number होती है 4 digits largest number है उसमें क्या add करना है 3 digits largest number तो 4 digits largest number plus 3 digits largest number तो 4 digits largest number कितना होता है आपको मैंने chapter first में बताया था 9999 और 3 digits की 999 add कर दो 9 plus 9 18 18 का 8 क्यारी कितना होआ 1 1 plus 9 10 10 plus 9 19 19 का 9 क्यारी कितना होआ 1 9 plus 1 10 10 plus 9 19 का 9 क्यारी कितना होआ 1 1 plus 9 10 तो एंसर क्या आगे आपके पास टो टोटल टोटल कितना होआ 10999 ओके यह आपका किस्व नमबर 4 ओके ओके अब हम सौल करता है किस्व नमबर 5 किस्व नमबर 5 में दिया होआ आपके पास रमेश डिपोजिटेड रूपीज 2850 इन जैनुरी और रूपीज 3600 रूपी इन फेवररी इन इस बैंक अकाउंट रमेश ने अपने बैंक अकाउंट में जन्वरी के अंदर 2850 रूपीज और फेवररी के अंदर 3650 रूपीज डिपोजिट करवाए फाइंदर टोटल अमाउंट लिपोजिटेड इन बहुत मơnस कमें कि पूछा जा रहा है टोटल अमाउंट डिपोजिटर इन बहुत मंद दोनों महिनों में उन्हों कितने पैसे कितना इन दीपोजिट करवा या है किसनेnothing का किसने जमा करवाया है लिएफ ने ओके इसमसे पहले हमें क्या लिग ना है रमेश दिपोजिटेड इन जनुवरी रमेश क्या कर रहे है दिपोजिटेड इन जनुवरी रमेश दिपोजिटेड इन जनुवरी रुपीज टू थाउजट इन एटने फिपोजिटेड इन फेबुरी फेबुरी में कितने डिपोजिट कर वाए है 33652 किसयन उपसे क्या इमान कर रहे है तोतल आमाउन इं दिपोजिटेड dot व tidak रूंवरोट देन इन जनुवरी कि आपने क्या किया है डिपोजिटेड इन जैनुरी जैनुरी में कितने डिपोजिट करवा है तो क्या पूछ रहा है टोटल अमाउंट डिपोजिटेड इन बहुत मंस दोनों महिनों में कुल मिलाकर उसने कितना अमाउंट डिपोजिट करवाया अपने बैंकांट में इसने उनके जिरो प्लस सद्थ जी रो父 फ्लस फाइट तैन क्या रिखिक सब्ण्य की ट्न online वड़्य ₆नश्ड यह यह आपका answer है okay question number six आपको solve करना है question number seven आपको solve करना है question number eight आपको solve करना है question number nine मैं solve कर वा रहा हूं okay question number nine मैं solve कर वा रहा हूं question number nine question number nine question number nine seven और eight जो question है वो nine के according होंगे ठीक है addition and subtraction okay अगर कोई problem होती है कोई क्यों और होती है तो आप group में message कर सकते हैं मुझे अंडिर्जली में message कर सकते हैं what's up पे okay okay now question number nine a total of eight thousand nine hundred seventy six children were given drops of pulse polio under बगवाज बाज पंचायत इन थ्री फेज जो बगवाज पंचायत है वहां पे तीन फेज में प्लस पोल्य अभियान चलाया गया था वहां पे टोटल कितने बच्चों ने पोल्यों की दवा ली थी वह कितने थे अभी उन्हों की दवा ली थी उन्हों की बच्चों ने ली थी कितने चल्डर से लिती हाव मेनी चल्डर 2780 then and second children in second phase second phase में कितने चिल्रेश ने दवा लीती 2925 instead how many children were given the drop in the third phase यह कहना चाहरा है कि third phase में कितने बच्चों ने दवा लीती तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो first phase में और second phase में जो बच्चों ने दवा लीती उसको add करना है और उसका जो total आएगा उसको less किसमें से करना है आपको total में से तो क्या जाएगा third phase का कि जितने कितने बच्चों ने ड्रोग लेती वह आपके पास calculate हो जाएगी ओके continue करते हैं चिल्राइज वार गीवान ड्रॉप्स वार गीवान ड्रॉप्स इन फर्स्ट फेज देखो लेंग्वेजी में से देख के लिख रहा हूं चिल्राइज वार गीवान ड्रॉप्स इन फर्स्ट फेज इस्ट्रोब्स इक्राइज वार गीवान ड्रॉप्स ट्रॉप्समा ड्रॉप्स oleh गीवान ड्रॉप्स इन सेकंड फेज एकवाश्ट तू टू नाइन तू तू नाइन तू तू पाइब इन दोनों को क्या करना है आपको एड करना है तो फर्स्ट फेज और सेकंड फेज में कितने चल्डर्स ने ड्रॉप्स ली थी उसकी कल्कुलेशन हमें रिसी हो जाई जिरो प्लस फाइड फाइड एट प्लस टू टैन के जिरो केरी कितना हुआ वान वन प्लस सेवन एट एट प्लस नाइन सेवन्टीन सेवन्टीन के सेवन केरी कितना हुआ वन वन प्लस टू ट्री ट्री प्लस टू फाइड total कितना हुआ total children were given drops in first and second phase मैंने जो लेंग्वेज लिखी है वो क्यूशन में से देखके ही लिख ली है total children's अब यह total आ गिया किसका were given drops in first and second phase first and second phase में कितने बच्चों ने आपके पास दवा ली है अब continue करते है step second step second step second में आपको क्या करना है अब आपको third phase की calculation करनी है तो उसके लिए आपको पास total children were given drop of pulse volume अब्यान दिया हुआ है तो आपके पास क्या दिया हुआ है total children were given drop drop कितने बच्चों को drop दी गई थी total वह हमारे पास क्यूशन में given है कितना है 8,9,7,6 8,9,7,6 8,9,7,6 okay continue करते है अब इसमें से आपको less क्या करना है total children were given drop in first and second phase first और second phase में total मिलाकर कितने बच्चों को दवा दी गई थी जो आपने पहले calculate कर ली है वो कितने थी 5,7,0,5 अब इस में से इसको क्या करना है आपको less करना है तो हमारे पास क्या जाएगा total children were given the drop in the third phase क्या जाएगा हमारे पास total children were given one drop in third phase okay let's करो six minus five one seven में से zero less किया तो zero nine में से seven less किया तो two eight में से five less किया तो three यही क्या आपका answer okay तब क्या अच्छे से समझ में होगा एक बार इस question को मैं दुबारा revise कर देता हूं question में आपको दिया हुआ है कि आपको total children जिनोंने प्लस को लिया भी आन में participate किया था जिनोंने ड्रॉप्स लेती दवा लेती वह कितने थे eight thousand nine hundred seventy six उसके लाव फर्स्ट फेज में जिन बच्चों ने जिन चिल्डरस ने ड्रॉप्स लेती वह कितने थे two thousand seven hundred eighty और second phase में ड्रॉप्स लेने वाले चिल्रंस कितने थे two thousand nine hundred twenty five और आपको क्या करना है कितने how many children were given the drops आपने कितने बच्चों को ड्रॉप्स दी third phase के अंदर वो calculate करना है तो सबसे पहले description में आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको जो फर्फेस में चिल्रंस को आपने ड्रॉप्स दीथी उनपोको है जो इन्होंने प्लस पोल्य अभियान में ली थी उनमें से लेस्ट किसको करना है टॉटल चेल्डरंस वर गिवन डॉप इन फर्स्ट और सेकेंड फेज इसमें से लेस्ट करने के बाद आपका जो एंसर आएगा वह क्या आएगा जो कि किशन ने आप से डिमांड की है जो कि यहां तक किशन आप सोल्व करेंगे किशन नमबर टैन भी आपको सोल्व करनी है ओके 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 थैंक्यू बाइबाइब कंटिन्यू करेंगे हैं नेक्ट क्लास में ओके बाइबाइब